जैसे ही इस मचली को पानी से बाहर निकाला जाता है तो ये गुबारे की तरह फूल जाती है इस मचली का नाम है पफर फिश जिसे बेलून फिश भी कहा जाता है दरसल ये मचली अपने आपको इसलिए फुलाती है ताकि शिकारियों से अपनी ज्यान बचा सके क्योंकि फूलने पर शिकारी इसे नहीं खा पाएगा वैसे ज्यादा तर लोग इस मचली के एक चीज़ के बारे में बहुत ज्यादा कंफ्यूजड है लोग मानते हैं कि ये मचली अपने अंदर हवा भर लेती है लेकिन ये सरा सर गलत है बलकि ये अपने अंदर पानी भर लेती है और घत्रा टलने पर वापस नॉर्मल हो जाती है